प्यारे बच्चों यह आपको चैप्टर में भी बता आपको यह डिफ्रेंस है पावर सेरिंग का Explain the differences between horizontal power sharing and vertical power sharing सत्ता के ख्षितीज तता सत्ता उर्ध्वादार वितरणमी क्या अंतर है इसमें डिफ्रेंस आपको बताना है फर्स्ट पॉइंट है इसमें under the horizontal power sharing power is shared among the different organs of the government such as the legislature, the executive and the judiciary अक्सतीज वितरण के अंतरगत सरकार के विभी नंगो जैसे कार्य पाली का, विधाई का तथा ज्याई पाली का मिस्ता का बतवारा होता है इसमें दिया गया है, फर्स्ट पॉइंट अंडर दा वर्टिकल पावर, showing different issues among the different limits of the government उर्द्वाधर वितरण के अंतरगत, सरकार के विभी नंस्त्रों में सत्ता का बतवारा होता है second point है, under horizontal distribution of power, the organs of the government are placed at the same level to exercise different powers इसमें सरकार के विभी नंग एक ही अस्तर पर रहकर अपनी अपनी सक्ति का उप्योग करते हैं इसमें second point है, the vertical division of power involves the higher and the lower levels of the government इसमें उच्चतर स्था निम्तर रस्तर की सरकारे होती है third point है, under this each organ checks the other इसमें प्रतियक अंग दूसरे पनियंतर रखता है, check and balance की इसमें policy है इसके अंतरगर इसमें third point है, under vertical power sharing the lower organs work under the higher organs इसमें निम्तर रस्तर के अंग, उस्तर रस्तर के अंगोगे अधीन काम करते हैं ये तीन पॉइंट है, इसमें तीन अपनी नॉट बुक में लिखेंगे, उसके बाद याद करें